अगर हम एक सेकेंड हैंड मोबाइल खरीद रहे हैं तो उसमें हमको क्या-क्या चेक करना चाहिए ताकि मोबाइल खराब न हो सबसे पहले आपको यह बता रहे हैं अगर आप सेकेंड हैंड मोबाइल खरीद रहे हो तो जिस मोबाइल जिस आदमी से खरीद रहे हो सबसे पहले आप उसका बिल मांगे अगल बिल नहीं है तो उसका आधार कार्ड जरूर अपने मोबाइल में रख लीजिए या मतलब आधार कार्ड जरूर ले लीजिए और जिस मोबाइल जिस इंसान से ले रहे हो उसका एक मिनट के वीडियो बना के अपने मोबाइल में सेव करके रख लेना चाहिए वीडियो में यही बनाना चाह यह नहीं को बेच रहे हैं और इतना पाईसा ले रहे हैं जो सेथिंदे द में लेने इसका कबर लगवा के और इतना अच्छे से गलास लगवा के लेके आए हुए हैं बेचने के लिए देख लीजिए इसको हम जा लीजिए ये मोबाइल हम बेच रहे हैं और कस्टूमर खरीद रहा है अब हमको क्या-क्या चेक करना चाहिए देखिए कबर तो देखने में उपर से तो एकदम अच्छा लग रहा है और गलास भी अच्छा वाला लगा हुआ है और देखेंगे एकदम बारीकी से गलास टुटा हुआ है देख लीजिए यहां से लेके ऐसे एक किरेख हुआ है एकदम बारीकी से आपको देखा दे रहे हैं देखेंगे अगर आप एकदम दिमाग से देखेंगे तो यहां से गलास एकदम किरेख हुआ है अगर देखेंगे तो मोबाइल में सबसे पहले आप देख लेना किसी भी किनारे से गिलास तो नहीं चिटका है देख लीजिए अगर वो इसे इंसान रहेगा जो मोबाइल बहुत कम चलाता है तो देख नहीं पाएगा ये गलार चिटका है कि डिस्प्ले चिटका है आपको ब मतलब उपर का गलास नहीं तूटा है अंदर का एक काच तूटा है और देखने में बता दे रहे हैं जैसे पाई आई हुई है तो यहां पर जहां खतम हुई है तो देख लेना गलास से पहले ही और आगे तक तूटा है गलास तो यहां पर खतम हो गया है लेकिन टच तूटा ह और आगे तक इसका टूटा हुआ है यहां तो एह तरप्श आगे तक टूटा हुआ है उप्र से अच्छा वाला गळाण लगा दीती सोर सुरक्यिया नहीं दिखांगये इसलिए बहुत कम देरा अरं यह डेख़ लिजिए यहां से इसे कर दो हुआ है यहां पर उपीर वाला गलास है यहां तक है यहां से हलका एक बार बे दिखाई पड़ रहा है नहीं यह डिस्प्ले वाला कांच टूटा हुआ है आप इसको चेक कर लेना नहीं तो ऐसे से कर देना अगर अंगुरी में बज रहा है तब तो जान लेना कि उपर वाला टार्ट तो मतलब टूटा है तब भी अगरा अंगुरी में बज रहा है तब ही एक बार चेक कर लेना कि अंदर Mowla टूटा होगा यहां से चेक कर लिए जाता है जहां तक गलास रहता है अगर बारीकी से देखोंगे और आगे तक टूटा रहेगा तो जान लिजिए डिस्पले वाला काँच टूटा हुआ है अब देख लिजिए अब इसको हम चला के चेक कर लेंगे और इसको हम बढ़िया से चेक कर लेंगे फोन करके कि हमारी अबाज आ रही है जा रही है क्या क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है और एक बात बता दे रहे हैं अगर डिस्पले चेंज करवाए रहेंगे तो किनारे से गुलू लगा रहेगा देख लीजिए इसका डिस्पले चेंज हुआ है एकदम बारीखी से इसमें देखाई दे रहा है कि डिस्पले चेंज हुआ है अगर नहीं आप चेक कर पा रहे हो तो एकदम डिस्पले खोल लीजिए और इसकी क्वाल्टी देख लीजिए धीम तेज करके अगर देख लीजिए इसको नीचे बीवो का है नीचों से धीम होता है देखिए इसको तेज कर दिये हैं इतना ज्यादा लाइट नहीं मतलब इतना ज्यादा लाइ लेकिन जब हम इस चलाएंगually इस में नहीं देखाई कोई भी एकर चलाएंगे तहले वाला ले वह जो white white दिखाई दे रहा है तो वह नहीं दिखाई देगा आपको बेचेगा और चला जाएगा लेकिन ज़ो बता रहा है आप इसको चेक का लेना अगर आप इस mobile खईद रहे हो तो एक बार उसको खोल कर भी चेक का लेना है कैसे खोलना है सबसे पहले हमको sim टाली को निखाल लेना है कभी कश्टूमर कहते हैं कि यपको बार mobile ये खुली नहीं है देख चाही कतो बीचे कलाज दे लीजिए अगर आपकी mobile ऐसे sim निखाल लीजिए sim टाली निखाल लीजिए उसके बाद अगर कहरा कश्टूमर खुली नहीं है तो एक बार इस धक्कन आराम से खुल जाएगा देख लीजिए यहां से ना खून लगाएंगे आराम से धक्कन खुल जाएगा किसी भी mobile का रहेगा लेकिन जो पीछे पाइनल रहता है उकाच वाला वो नहीं खुलेगा लेकिन जो धक्कन रहता है आराम से इसे खुल जाएगा अगर आप ऐसे खुलेंगे तो ए आराम से खुल जाएगा इसमें कुछ करने की जरूरत नहीं है अगर फिंगर लगा रहेगा तो आप फिंगर को देख के उठाएगे अगर फिंगर नहीं लगा है तो मान के चलिए इसमें जिसे फिंगर वाला है है नहीं लेकिन बता दे रहे है अगर आपका फिंगर वाला है तो इसे खोल के अराम से इसे उठा के देख लेंगे कि तरफ finger का पत्ता लगा है यह तरफ की वो तरफ अगर दिस तरफ लगा है तो उस तरफ से नहीं उठाईएगा दूसरे तरफ से उठा लीजिएगा देखिए एक customer ने बेचा हुआ है मोबाईल एकदम पानी में गिर गई है देख लीजिए ICO इसे एकदम हीट मारी हुई है और यहां पर बत्ती वत्ती में jumper मारा हुआ है देख लीजिए एकदम काला पन पर चुका है डिश्विले में गीरा पानी में गीरा था इसलिए इसको बनवा के बेच दे रहा है देख लीजिए आपको एकदम चेक करा दे रहे हैं अगर खोलोगे तो ऐसे ही आपको नजार आएगा देख लीजिए सब हीटिंग है मोबाईल खुली है इसमें पूरा नट बोल्ट भी नहीं लगा हुआ है न यहां पर न यहां पर न यहां पर पूरा बहुत सारे नट बोल्ट नहीं लगे हुए हैं आप ढ़कन खोलोगे तो आपको खुल पता लग जाएगा अगर अगर खुली नहों तो जो पेच लगा रहता है यहां पर सील पेक लगा रहता है उसमें एकदम नट को मूना जाता है अगर उसको खोलोगे तो पेच लगाओगे तो निसान पढ़ जाएगा इस इसे पहचाना जाता है देख लीजे एकदम अच्छे तरीके से और एक जो यह रखा हुआ हलका लाल हुआ है अगर इस पानी में चला जाता है तो एक कागज लाल हो जाता है देख लीजे सेकेंड हैंड मोबाइल खहिदना चाहते हो तो एक बार इसको जरूर ऐसे जैसे बता हुए है चिक कर लेना और बीडियो बना के आधार काड़ लेके जरूर रख कोई भी हो चाहिए आप उसको बराबर जानते हो चाहिए नहीं जानते हो लेकिन एक बार इसको जरूर कर लेना अगर कोई मैटर बजता है तो आप उस सबूत को रखे रहेंगे आप उससे निखर पाएंगे नहीं आप 2000 की मोबाइल लेंगे तो 50,000 रूपए धाने पर देक कीएगा मोबाइल की विशे में एकदम छोटी से छोटी जानकारी बताते रहते हैं और सिखाते रहते हैं